महोदय बिश्व आज परियावरण की चोराहे पर आखड़ा हुआ है अब वातावरण प्रदूसन की समस्यां को हल करने में हम कितने सच्छम सिद्ध होते हैं यह हमारे वातावरण के प्रदूसन की उपर निर्भर करता है हमको एक ऐसे संसार की कलपना करनी है जहां बिना छती सोसन रख रखाओ और उत्पादन का निर्णय लिया जाता हो हमें एक ऐसे विश्व की कलपना करनी है जिसमें हमारा एक हर फैसला परियावरण को छती पहुँचाए बिना उसकी सुरच्छा कर सके और नई चीजों को बनाने के लिए किसी प्राक्तिक चीज को बरबादना करना पड़े आज संसार गरीब और अमीर के बीच में बठ गया है उन लोगों के बीच में बठ गया है जिनोंने अपने भौतिक सुख की खातिर संसाधनों का अनुचित तरीके से दोहन किया है तथा आज भी अंधे जीवन यापन की खातिर इनका गलत उपियोग कर रहे हैं तथा दूसरी ओर वे लोग हैं जो विकास की परिद के किनारे खड़े हैं और विकास के फल नहीं भोगपा रहे हैं अमीर की तुल्ना में गरीब द्वारा वातावरन को ही की गई छती बहुत ही नगन्य होती है हर संसार की 20 प्रसत जनसंख्या दुनिया के 80 प्रसत संसाधनों का उपभोग कर रही है तथा यह भी अनुमान लगाया गया है कि पस्चिम के सरवाधिक विक्षित देशों में प्रतिव्यक्ति 186 टन कारवन पदार्थों का उत्पादन पिछले चार दसकों से हो रहा है जबकि इसी समावधी में भारत में यह दर सिर्फ चार टन प्रति ब्यक्ति से भी कम रही है एसिया एवं अफ्रीका में पर्यावनन की बढ़ते प्रदूसन का एक मुख्य कारण यहां जनसंख्या व्रिद्ध की उची दर को बताया गया है जो की सत्य नहीं है भारतिय अनभवों से यह बात प्रकास में आई है की परिवार नियोजन के उपायों को विसाल इस्तर पर चलाने की तुल्ना में जनसंख्या नियंत्रण के लिए अच्छा स्वास्थ है तथा उच्च इस्तरीय साच्छर्ता दूसरे सब्दों में गरीबी का निवारन ही अधिक प्रभावकारी उपाय सिद्ध होता है कुछ लोगों का कहना है की रेगिस्तानी करण तथा ओजोन परत के शिकुणने के लिए विकास सील देशों में आयन वृत्तीय छेत्रों में बड़े पैमाने पर वनों की कटाई ही जिम्मेदार है भारत में वन सामुदाईक संसाधन है जहां इनका प्रवन्धन कार्य सामाजिक आर्थिक एवं सांस्कृतिक परिवेश में देखा जाना आवश्यक है उदाहरन के तौर पर वनों के संरच्छण एवं विकास के लिए यह आवश्यक है कि गरीबी को दूर किया जाए